सब्सक्राइब करें kahani gold प्रो को और ढेरों कहानियों के लिए। नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं हम सब की चहेती लेखिका malti joshi जी की एक और कहानी। कहानी का शीर्षक है यातना चक्र। अक्टूबर की वह सुहानी सुबह उन दो पत्रों ने खराब कर दी थी। पहला पत्र बड़ौदा वालों का था, जो पिछले दिनों यहाँ भोपाल दर्शन के लिए आए हुए थे। दोनों भाई बहन दो तीन दिन तक ऐश करते रहे, भाभी की मेहमान नवाजी का लुत्फ उठाते रहे, भैया की जीप में वन विहार और भारत भवन घूमते रहे और फिर ढेर सारी आशाएं जगाकर रवाना हो गए। अब पूरे पंद्रह दिन बाद उनके बड़े भाई का कृपा पत्र आया है कि और सब तो ठीक है, पर लड़की जरा बड़ी लगती है। यह क्या बात हुई भला, यह तो पहले ही बता दिया था कि लड़की की उम्र चौंतीस वर्ष तीन महीने है, कद पाँच फुट ढाई इंच, वजन एक सौ तीस पौंड और रंग गेहुआ है। पिछले बारह वर्षों से कन्या महाविद्यालय में पढ़ा रही है। इतने सुविस्तृत वर्णन के साथ एक अदद फोटो भी भेजी गई थी। यह सब जान लेने के बाद ही श्रीमान यहाँ पधारे थे और यहाँ आकर उन्हें यह इल्म हुआ कि लड़की जरा बड़ी लगती है। तो श्रीमान जी क्या अपने आप को चंकी पांडे या आमिर खान की पीढ़ी का समझ रहे थे? खुद भी चालीस को छू रहे थे और उनका एक ही प्लस पॉइंट था, और वह यह कि अब तक कुंवारे थे और शायद इसलिए किसी षोडशी की आस लगाए बैठे थे। दूसरा पत्र बंबई के एक सज्जन का था। उन्होंने अपने बेटे के लिए अखबार में इश्तिहार दिया था और भैया ने अविलंब उसे लपक लिया था। उन्होंने लिखा था, आपका प्रस्ताव हमें पसंद आया, हम लोग शीघ्र ही कन्या को देखने आएंगे, पर उससे पहले एक दो बातों का खुलासा बहुत ज़रूरी है। आपने लिखा है कि आपकी बहन पिछले बारह वर्षों से सर्विस में है, तो कृपया बताइए कि इस दौरान उसने कोई लोन वगैरह तो नहीं लिया जिसकी किस्तें उसके वेतन से कट रही हों। दूसरी बात यह कि क्या उसका अपना बैंक अकाउंट है, कहीं वह जॉइंट अकाउंट तो नहीं है। इस तरह की पूछताछ आपको शायद नागवार गुजरे, पर मैं मजबूर हूँ। आप तो जानते हैं कि दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक कर पीता है। मेरी बड़ी बहू अपनी माँ की इकलौती बेटी है, ढेर सारी प्रॉपर्टी है, पर मेरा बेटा एक पाई का भी हकदार नहीं है। माँ बेटी का साझा अकाउंट है, कैसी भी मुसीबत क्यों ना आ पड़े, माँ की मर्जी के बिना हम एक धेला भी छू नहीं सकते। मेरी छोटी बहू बैंक में पीओ है, पिता का मकान बनवाने के लिए उसने कर्ज लिया था। शादी को आठ साल हो चले हैं, पर अब भी वह किस्तें चुका रही है। इसलिए अब मझले के वक्त मैं सारी बातें पहले से साफ कर लेना चाहता हूँ।
महाशय वाकई दूध के जले हुए थे और अब फूक फूक कर कदम रख रहे थे, पर उनकी स्पष्टवादिता की आड़ में झांक रही धन लोलुपता ने मन खट्टा कर दिया। दोनों ही चिट्ठियां भैया ने गुड़ी मुड़ी करके डस्टबिन के हवाले कर दी। फिर भी मूड तो उखड़ा ही रहा। उस मन स्थिति में भीड़ भरी सड़क पर लूना चलाने का हौसला न रहा। मजबूरन ऑटो करना पड़ा और पहली झड़प ऑटो वाले से ही हो गई। मीटर के हिसाब से नौ रुपये साठ पैसे बन रहे थे। मैंने दस का नोट थमाया तो हजरत सलाम मारकर चल दिए, पर मैंने पीछा नहीं छोड़ा। उसे गिनकर नौ रुपये साठ पैसे थमाए और दस का नोट वापस ले लिया। सुबह दस बजे कॉलेज के गेट पर अच्छी खासी भीड़ रहती है। नोक झोंक का लुत्फ कई लोगों ने उठाया होगा, तभी तो स्टाफ रूम में पैर देते ही देखा मिसेस मल्होत्रा मिसेस गुप्ता की ओर देखकर आंखों ही आंखों में मुस्कुरा रही हैं। मुझे तो जैसे आग लग गई। कसैले स्वर में कहा, मिसेस गुप्ता, लोग बाग हमें कंजूस समझते हैं, पर क्या करें, पसीने की कमाई को यूं बेदर्दी से लुटाने की हिम्मत नहीं होती है। हमारे यहाँ न ठेकेदारों के यहाँ से कमीशन आता है, न ट्रांसपोर्ट का बिजनेस चलता है। हम शाह खर्च बने भी तो किस बूते पर। ये आप किसके लिए कह रही हैं? मिसेस मल्होत्रा झल्लाई। मैं तो एक बात कह रही हूँ, आप बुरा क्यों मानती हैं? मैंने लापरवाही से कहा। मिसेस गुप्ता मेरी बात को अनसुना कर मिस रॉय के कानों में कुछ फुसफुसाने लगी। चमची कहीं की। मिसेस मल्होत्रा से रोज फ्री लिफ्ट मिलती है ना, इसलिए आगे पीछे डोलती रहती हैं। पहला पीरियड सेकेंड ईयर बीएससी वालों का था। वैसे भी यह बदनाम क्लास है और आज तो उन लोगों ने बदतमीजी की हद ही कर दी। निरुपाय होकर दो लड़कियों को क्लास से बाहर करना पड़ा। वे बरामदे में खड़ी होकर पूरे पीरियड भर नारेबाजी करती रहीं। क्लास से निकलकर लैब में गई तो वहां लैब असिस्टेंट से कहा सुनी हो गई। लगा जैसे सबके सब मुझे चिढ़ाने पर आमादा हैं। आखिरी पीरियड में प्रिंसिपल ने मुझे बुलावा भेजा। मैं तो भरी बैठी थी। अगर वे ज़रा भी ऊंची बोलती तो मेरा जवाब तैयार था, पर मुझे मौका ही न मिला। वे नाराज़ नहीं हुई, बल्कि बड़ी बहन की सी ममता से मुझे देर तक ऊंच नीच समझाती रहीं। शाम को घर लौटी तो मैं एकदम पस्त हो चुकी थी। चाय पीकर जरा लेटने का प्लान बना रही थी कि भैया दफ्तर से लौट आए। आते ही बोले, प्रेमा जरा जल्दी से तैयार हो जाओ, एक सज्जन आ रहे हैं। ओह नो, मैंने दोनों हाथों से अपना सिर थाम लिया। ऐसे निराश नहीं होते पगली, यह आदमी मुझे काफी रीजनेबल लगता है। शुरू में तो सभी लगते हैं। By the way what is he?
कॉल टैक्स में एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर है। घर में माँ और दो बच्चे। पहली का देहांत चार साल पहले तीसरे प्रसव के दौरान हुआ था। कमाल करते हैं आप भी, भाभी बोली। क्या सारी बातें एक साथ ही पूछ डाली? गनीमत है कि डेथ सर्टिफिकेट दिखाने के लिए नहीं लाए। अगर तुम्हारी ननद रानी कहेगी तो वह भी ले आऊंगा। ये सारी पूछताछ भी उसी के लिए करता हूँ। इसमें गलत क्या है भाभी? आखिर हमें पता तो होना चाहिए कि पहली पत्नी जलकर मरी है या पंखे से लटक कर। उसने सल्फास की गोलियां खाई थी या टिक ट्वेंटी का सहारा लिया था। ये सब बातें पहले से जान लेने से रणनीति बनाने में सुविधा रहती है। बात को मैंने भरसक मजाक का पुट देने का प्रयास किया था, पर कोई नहीं हंसा। दरअसल यह विषय अब हम लोगों के लिए इतना पुराना हो गया है कि इन पर हंसी आती है न रोना। पहले तो मुझे दुहाजू नाम से ही चिढ़ होती थी, पर जब से मैंने तीस पार किया है, लिस्ट में विधुरों का भी समावेश होने लगा है। पहले दो तीन साल तक तो मैं बच्चों से उज्र करती रही, पर अब अम्मा ने मुझे समझाना शुरू कर दिया है। अब इतनी उम्र पे क्या पता तुम्हारी कोख फले ना फले। पहली का एक आध हो तो अच्छा ही है, बुढ़ापे में कुछ तो सहारा होगा। प्रैक्टिकल होना तो कोई हमारी अम्मा से सीखे। दूर पास के रिश्ते में या जान पहचान वालों में जैसे ही किसी महिला की मृत्यु का समाचार मिलता है, अम्मा यहाँ मेरे लिए संभावनाएं तलाशने लगती हैं। कई बार मुझे लगता है कि हम लोग कौवे हैं जो पिंडदान के भात के लिए घात लगाए रहते हैं। प्रेमा छह बजने को हैं, तैयार हो जाओ, भैया ने अपने सौम्य स्वर में फिर एक बार याद दिलाया तो मैं अपनी तंद्रा से जागी। कमरे में आकर बाल खोल लिए और ड्रेसिंग टेबल के सामने सुन्न होकर बैठी रही। तैयार होने का कोई उत्साह ही मन में शेष न था, बस एक खाना पूरी करनी थी। उत्साह भी बेचारा कब तक साथ देगा। उम्र के सोलहवें वसंत से यह सिलसिला शुरू हुआ है। शुरू शुरू में बड़ी उमंग थी, अपने सपनों के राजकुमार को देखने की उत्सुकता होती थी। इस तरह का प्रत्येक कार्यक्रम मुझे रोमांचित कर जाता था, पर जब दस पांच नकार झेल लिए तो घबराहट होने लगी। फिर कुछ दिनों बाद यह रूटीन सा हो गया और अब तो विरक्ति सी होने लगी है। पहले पहल निराशा होती थी, फिर मैं अपमानित सा अनुभव करने लगी और अब तो कुछ असर ही नहीं होता। मन जैसे चिकना घड़ा हो गया है। बीच में कुछ दिन ऐसे भी आए जो मेरी सहन शक्ति को कसौटी पर कस गए। मुझसे चार पांच साल छोटी नीलिमा एकाएक बड़ी हो गई और मुझसे सुंदर निकल आई थी। लोग मुझे देखने आते और उसे मांग बैठते। कईयों से तो भैया ने झगड़ा भी कर लिया, पर बाद में अम्मा बाबूजी ने सोचा कि शादी तो हमें इसकी भी आगे पीछे करनी ही है, बड़ी की आशा में इसे कब तक घर में बिठाए रखेंगे।
अगर आज इसे अच्छा घर वर मिल रहा है तो इसका लाभ क्यों न उठाए, आगे पीछे प्रेमा की भी हो ही जाएगी। नीलम की शादी हुई और मैंने राहत की सांस ली। तब क्या पता था कि घर में एक और प्रतिद्वंदी मौजूद है। मुझे ही क्यों, घर में किसी को भी होश नहीं था कि टुइया सी सुषमा मुझसे हाथ भर ऊंची हो गई है और उसका रंग चंपे सा निखर आया था। हम लोग बेखबर थे तो क्या हुआ, देखने वाले तो चौकस थे। उसके लिए भी एक से एक प्रस्ताव आने लगे। कई लोग तो बिना किसी दान दहेज के उसे लेने के लिए तैयार थे। इतने बड़े प्रलोभन को कोई कब तक टालता। नीलिमा के दो साल बाद सुषमा भी विदा हो गई। उफ, भयानक मानसिक उथल पुथल के दिन थे वे। कई बार तो आत्महत्या करने का मन हुआ आया। इधर मैं अपने भीतर जूझ रही थी, उधर नाते रिश्तेदार अपने व्यंग बाणों से मेरा जीना मुहाल किए दे रहे थे। शुक्र है भगवान का, समय के साथ सब कुछ शांत हो गया। दोनों बहनें अपने घर में रच बस गई हैं, दो दो बच्चों की माँ बन गई हैं और मेरा प्रदर्शन बदस्तूर जारी है। बुआ, नंदिता अपना रैकेट घुमाते हुए आंधी की तरह कमरे में दाखिल हुई और मुझे तैयार होते देख ठिठक गई। बुआ कहीं जा रही हो? लूना चाहिए, मेज पर चाबियां रखी हैं। मैंने साड़ी की पटलियां ठीक करते हुए कहा। उसने चाबी तो उठा ली पर गई नहीं, मेरी ओर देखती हुई वैसी ही खड़ी रही। उसका यूं अपलक मुझे देखना मुझे नर्वस करने लगा। बुआ, पैसे चाहिए? अलमारी में पर्स रखा है। बुआ, क्या आज फिर कोई आ रहा है? मैंने उसकी ओर एक कठोर दृष्टिक्षेप किया, पर वह मेरी छात्रा नहीं थी जो सहम जाती। सीधे मेरी आंखों में आंखें डालकर बोली, बुआ आप बोर नहीं होती? It is so disgusting, so insulting. लगा जैसे उसने मेरे मुंह पर तमाचा जड़ दिया हो। मैं तिलमिलाकर बोली, जाकर अपने बाप से यह सब क्यों नहीं कहती? वे ही तो रोज एक नमूना ढूंढ कर ले आते हैं। फिर भी तो लोग कहने से नहीं चूकते कि बहन की कमाई पर ऐश कर रहे हैं। उसने भी ताव खाकर कहा, दादाजी क्या चले गए? पापा की तो सब तरह से मुसीबत हो गई है। और वह दंदनाती हुई कमरे से बाहर हो गई। मैं हतबुद्धि होकर उसे जाते हुए देखती रही। क्या वह वही नंदिता है जिसे मैं कंधे पर डालकर रात रात भर छत पर घूमा करती थी? क्या वह वही नंदी है जो मेरी गोद में बैठकर कहानियां सुना करती थी? आज तो वह पहचानी नहीं जा रही। कॉलेज ज्वाइन किए छह महीने भी नहीं हुए हैं और इसका बचपन भाग खड़ा हुआ है। अब यह पहले से कितनी स्मार्ट, कितनी सुडौल और कितनी कमनीय लग रही है।
मेरा जी धक से रह गया। क्या मेरे साथ अब यह भी रेस में शामिल होगी? क्या नीलिमा और सुषमा की तरह यह भी मुझे पीछे छोड़ देगी? इस बित्ते भर की लड़की ने किस दिलेरी से पूछा था, बुआ आप बोर नहीं होती? कभी नीलम ने भी यही प्रश्न किया था, दीदी रोज रोज के इस प्रदर्शन से तुम्हें ऊब नहीं होती? प्रदर्शनी तो मेरी लगती रही, परिणाम वे लोग ले गईं। अब शायद नंदिता की बारी है। इस अंधी दौड़ का कहीं तो अंत होगा, कभी तो मुझे इसका समापन करना पड़ेगा। फिर आज ही क्यों नहीं? घंटी बजी और भैया लपक कर दरवाजे पर पहुंचे। अरे यह क्या, सतीश जी नहीं आए? भैया के स्वर में निराशा साफ झलक रही थी। नहीं आया, एक दबंग नारी स्वर उभरा। बोला, आप ही दोनों देखाओ, मैं जाकर क्या करूंगा। भीतर ही भीतर भग से जल उठी मैं। तो श्रीमान जी मुझे देखना भी नहीं चाहते। सोचा होगा जरूरत भी क्या है, कुंवारी लड़की है, बाईस सौ रुपये महीना कमा रही है, दो बच्चे के बाप को इससे ज़्यादा क्या चाहिए। लेकिन यह तो कोई बात नहीं हुई। लोग चार पैसे की चीज़ भी खरीदते हैं तो देख परख कर लेते हैं, ये महाशय तो बीवी घर में ला रहे हैं। आज तक मुझे बीसियों लोग देख गए हैं, चाय नाश्ता गटक कर जाते हैं और फिर कोई मीन मेख निकाल कर टका सा जवाब दे देते हैं। इतनी कोफ्त होती है। लेकिन फिर भी मैंने अपने आप को कभी इतना अपमानित अनुभव नहीं किया। पर यह तो सरासर उपेक्षा थी, अवमानना थी। अम्मा को बाहर भेजकर भैया भीतर आ गए थे। भाभी से बोले, प्रेमा तैयार हो जाए तो बाहर ले जाना, मैं छत पर बैठा हूँ। वे लोग जाने लगे तो आवाज़ दे देना, रिक्शा तांगा जो कहेंगी ला दूंगा। भैया के ऊपर जाते ही मैंने रसोई का रुख किया। बस दो मिनट, अभी चलते हैं, भाभी ने कहा। क्या बना रही हो? मैंने देसी घी की महक को नथनों में भरते हुए पूछा। हलवा। ओफो, भाभी कितनी बार कहा है कि चाय बिस्किट पर निपटा दिया करो, पर तुम तो पूरा सरंजाम कर देती हो। आज तो सचमुच यही नियत हो रही थी। मैंने नकुल से समोसे भी मंगवा लिए थे, पर सोचा बड़ी बूढ़ियां हैं, अच्छा नहीं लगेगा। भाभी मेरे लिए अब तक कितने मन चीनी गला चुकी हो। एक बार तुम्हारी शादी हो जाए बस सब वसूल हो जाएगा। यही तो रोना है। खैर एक बात तय है भाभी कि आज का यह आखिरी शो है, इसके बाद यह तमाशा बंद। एकदम क्या हो गया? कुछ नहीं। और दूसरी बात यह कि मेरे बाहर जाते ही अम्मा को भीतर बुला लेना। दो मिनट रुको तो। मुझे हॉल का रास्ता मालूम है भाभी, तुम परेशान मत हो, मैंने कहा और धड़धड़ाती हुई बाहर आ गई। महिला मंडल एकदम चौंक गया। अम्मा तो ऐसी सकपकाई कि बड़ी देर तक उनके मुंह से बोल ही नहीं फूटा।
अम्मा चाहती हैं कि मैं भाभी के पीछे पीछे नजरें झुकाए हुए हौले हौले डग भरती हुई सिया सुकुमारी की तरह कमरे में दाखिल हूँ। कभी उनका यह भी आग्रह हुआ करता था कि कमरे में आते ही मैं अपने भावी ससुराल वालों की चरण वंदना करूँ, लेकिन हर ऐरे गहरे के पैर पड़ना मैंने बरसों पहले छोड़ दिया है। एक दो बार संभावित वर की बहन या भतीजी के रूप में मेरी भूतपूर्व छात्राएं आ धमकी थी, बस तभी से मैंने विद्रोह का झंडा गाड़ दिया था। रही सही मर्यादा आज समाप्त हो गई। भाभी कहाँ हैं? अम्मा ने डपट कर कहा। काम कर रही हैं और तुम्हें भीतर बुला रही हैं। अम्मा ताव खाकर उठी। उनके जाते ही मैंने पर्दा अच्छे से खींच दिया और फिर सामने वाली कुर्सी पर इत्मीनान से बैठ गई। आप लोगों में सतीश जी की माँ कौन है? दोनों भौचक होकर पहले मुझे और फिर एक दूसरे को तकने लगी। बड़ी देर बाद दुबली पतली महिला ने कहा, मैं सतीश की माँ हूँ, ये मेरी छोटी बहन है, सतीश की मौसी। मौसी जी बुरा सा मुंह बनाए बैठी रही। जाहिर था उन्होंने मुझे पहली ही नजर में रिजेक्ट कर दिया था। सतीश जी क्यों नहीं आए? मैंने दूसरा प्रश्न दाग दिया। वे फिर एक दूसरे को देखने लगी। फिर माँ जी ही बोली, वो तो बेटा शादी ही नहीं करना चाहता, मैं ही पीछे पड़ी रहती हूँ। आखिर बच्चों को कोई देखने वाला तो घर में हो, मैं क्या हमेशा बैठी रहूंगी? मैंने बहुत जिद की तो बोला, तुम्हें बहू चाहिए तो जाओ, तुम ही पसंद कर लाओ। क्या पहली बहू भी आप ही ने पसंद की थी? हाँ, पहले तो हम ही दोनों पसंद कर आए थे, फिर पीछे ये भाई बहन भी देखने गए थे। पहले वाली की तो बात ही और होती है, मौसी जी ने जबरदस्ती सांस भरकर कहा। अब तो ऐसा है कि बच्चों के लिए घर बसाना है। देखिए माँ जी, मैंने मौसी जी की बात को जरा भी तवज्जो न देते हुए कहा, मेरी उम्र पैंतीस को छू चली है। पिछले कई सालों से मेरे लिए वर की तलाश जारी है। बीसियों बार मैं इस दर्दनाक अनुभव से गुजर चुकी हूँ। यूं कहिए कि एकदम लहूलुहान हो चुकी हूँ। फिर भी जंग जारी है। मैंने अभी हौसला नहीं खोया है, पर जिंदगी की यह लड़ाई मैं अपनी शर्तों पर लड़ती हूँ। पहली और सबसे बड़ी शर्त यह है कि मैं उस आदमी को ज़रूर देखना चाहूँगी जिसके साथ मुझे ज़िंदगी गुजारनी है। सतीश जी की यह दूसरी शादी हो सकती है, पर मेरी तो पहली ही है। मैं ही क्यों, कोई भी लड़की अपने होने वाले पति को एक बार देखना चाहेगी। इतना सम्मान तो उसे आपको देना ही पड़ेगा। बल्कि मैं तो उन बच्चों को भी देखना चाहूंगी जिन्हें पालने की मुझसे अपेक्षा की जाएगी।
आश्चर्य जैसे उन चेहरों पर पुत गया था। मैं और भी कुछ कहना चाहती थी, पर उसी समय नाश्ते की प्लेटों के साथ भाभी ने कमरे में प्रवेश किया। उनके पीछे अम्मा भी थी। मैंने चुपचाप खिसक लेना ही श्रेष्ठ कर समझा। उस रात घर का वातावरण बहुत तनावपूर्ण था। अम्मा बहुत गुस्से में थी। उन्होंने कहनी अनकहनी सब सुना डाली। बोली, भाई बेचारा तो जूते चटका कर कहाँ कहाँ से रिश्ते ढूंढ कर लाता है और लड़की ऐसी बेशऊर है कि किए कराए पर पानी फेर देती है। भैया शांत भाव से समझा रहे थे। मैं तुम्हारा फ्रस्ट्रेशन समझता हूँ प्रेमा, पर तुम ही बताओ और उपाय भी क्या है? और सबकी बातों का मेरे पास एक ही उत्तर था, बस बहुत हो चुका, अब और नहीं, कभी नहीं। उस दिन शायद रविवार था। भैया भाभी ने बहुत दिनों के बाद शॉपिंग का प्रोग्राम बनाया था। अम्मा किसी सहेली के पोते के मुंडन समारोह में सुबह से गई हुई थी। नंदिता की सहेली के यहाँ वीसीआर आया हुआ था और नकुल अपनी क्रिकेट में व्यस्त था। घर पर मैं बिल्कुल अकेली थी और उस एकांत का, उस शांति का मैंने भरपूर लाभ उठाया था। खाना खाकर जो बिस्तर में दुबक गई थी तो पूरा दिन वहीं गुजार दिया था। न टीवी खोला न चाय बनाई। सोच लिया था कि जब तक घंटी नहीं बजेगी उठूंगी नहीं। कमबख्त घंटी बची गई। जरूर नकुल के दोस्त होंगे, जरा चैन नहीं लेने देते। वो तो गनीमत थी कि आज मैच है, नहीं तो अब तक बीसियों बार उठना पड़ता। भुनभुनाते हुए मैंने दरवाज़ा खोला। एक अपरिचित सज्जन खड़े थे। राजेश्वर दयाल जी यहीं रहते हैं? जी, लेकिन वे इस समय घर पर नहीं हैं, देर रात तक लौटेंगे। आप? मैं उनकी बहन हूँ, भाभी भैया के साथ ही गई हैं। दरअसल आप ही से काम था, भीतर आने के लिए नहीं कहेंगी? तब होश आया कि मैं दरवाज़ा घेर कर खड़ी हुई हूँ। पीछे हटते हुए मैंने कहा, आइए, मेरे बच्चे भी मेरे साथ हैं, तो बुला लीजिए ना। उन्होंने पीछे मुड़कर आवाज़ दी, बबली पिंटू इधर आओ, आंटी बुला रही हैं। बच्चे जो स्कूटर पर बैठे थे सहमे से अंदर आए। नमस्ते आंटी। नमस्ते, आइए भीतर आइए। मैं उन लोगों को हॉल में लिवा लाई। घड़ी की ओर देखते हुए मैंने पूछा, बच्चे स्पाइडरमैन देखना चाहेंगे? शायद। मैंने टीवी ऑन कर दिया। सच, अजनबी लोगों को झेलना पड़े तो टीवी बहुत काम आता है। आप लोग देखिए, तब तक मैं पानी ले आऊं। हाँ, पानी तो हम ज़रूर पी लेंगे। वैसे हम लोग कुछ देखने नहीं, दिखाने आए हैं। मैं सतीश कुमार हूँ और ये मेरे दोनों बच्चे हैं।
मुझे काटो तो खून नहीं। वहां से जो भागी तो सीधे कमरे में जाकर ही दम लिया। आईने में शक्ल देखी, पूरे बारह बज रहे थे। दिन भर बिस्तर पर पड़े पड़े साड़ी का सत्यानाश हो गया था। सुबह शैम्पू किए हुए बाल अब तक वैसे ही सूखे, उलझे और बेतरतीब बने हुए थे। क्या इम्प्रेशन बना होगा? मैंने मेहमानों को प्यासा ही छोड़ दिया और गैस पर चाय चढ़ा दी। अपने को ठीक करने के लिए मुझे इतना समय तो दरकार ही था। चाय और नाश्ता लेकर जब मैं बाहर आई तो मेरा हुलिया एकदम बदला हुआ था। अरे आप तो बेकार तकल्लुफ़ करती रहीं, पानी ही काफ़ी था, उन्होंने कहा। फिर उन्होंने नमकीन और बिस्किटों की प्लेट बच्चों के आगे सरका दी और अपनी कुर्सी की दिशा बदलकर एकदम मेरे सामने ही मुखातिब होकर बैठ गए। उनकी चौकस नज़रों को अनदेखा करते हुए मैंने चाय का कप उनके आगे सरका दिया। थैंक्स, उन्होंने कहा और कप उठा लिया। फिर थोड़ी देर बाद बोले, आप भी और लोगों जैसी ही हैं। क्या मतलब? मौसी ने जो वर्णन किया था उससे लगा था कि मेरी मुलाकात किसी तोप किस्म की महिला से होगी, पर आप तो एकदम सामान्य हैं। औरों की तरह आप भी अपने देखने दिखाने को लेकर, पहनावे को लेकर कॉन्शियस हैं, जागरूक हैं। This is very feminine you know. क्या फेमिनाइन होना अपराध है? नहीं, अपराध तो नहीं, पर मौसी की बातों से जो इमेज बनी थी। आपकी मौसी बहुत अच्छा इंप्रेशन लेकर नहीं गई, मुझे मालूम है। पुरानी पीढ़ी की है ना, इसलिए बुरा मान गई। उनका कहना था कि अपनी बात आप घर के किसी बड़े बुजुर्ग से कहलवाती तो अच्छा होता। मेरी अब वह छुई मुई उम्र नहीं रही कि किसी माउथ पीस की ज़रूरत पड़े। माँ लेकिन बहुत खुश हुई, बोली कि अगर दस पाँच लड़कियां भी ऐसी निकल जाएं तो लड़के वालों के दिमाग दुरुस्त हो जाएंगे। आपकी माँ ने ऐसा कहा? हिंदुस्तान में लड़के की माँ तो ऐसी भाषा नहीं बोलती। वो लड़कियों की माँ भी हैं, तीन तीन कन्यादान कर चुकी हैं, कड़वे मीठे सारे अनुभव उनके पास हैं, इसलिए तो आपसे बहुत प्रभावित हुई हैं। और आप? मुझे भी आपने सोचने के लिए मजबूर कर दिया। मैंने देखा कि आपकी बातों में दम है, इसलिए तो बच्चों को यहाँ लिवा लाया। सोचा उन्हें भी आपसे मिलवाना चाहिए, उन्हें भी अपनी होने वाली माँ को देखने परखने का हक है। किसी अनजान व्यक्तित्व को एकदम से उन पर थोप देना तो अन्याय होगा। सतीश जी, मैंने गंभीर स्वर में कहा, एक बात ध्यान में रख लीजिए, आप किसी को भी पत्नी बनाकर ले आइए, बच्चे उसे एकदम माँ के रूप में स्वीकार नहीं करेंगे। बच्चों के मन में माँ की एक प्रतिमा होती है, वहाँ वे किसी दूसरी औरत की कल्पना भी नहीं कर सकते। इसलिए ये रिश्ता, ये संबोधन उन पर कभी मत थोपिए। सारी समस्याएं इसी हठधर्मी से जन्म लेती हैं। आप क्या मनोविज्ञान पढ़ाती हैं? जी नहीं, मेरा विषय केमिस्ट्री है। आपकी सोच तो बहुत गहरी है। मेरे पास इतनी फुर्सत जो है।
स्पाइडरमैन खत्म हो गया था और वे एकदम उठ खड़े हुए। चलो बच्चों, पहले आंटी की नींद खराब की, अब क्या पिक्चर भी खराब करोगे? मैं सिर्फ मुस्कुराती। बच्चे शरीफ पिता की एक ही आवाज पर उठाए, नमस्ते आंटी। मैंने दोनों को प्यार से थपथपा दिया। बच्चे प्यारे थे जैसे कि होते हैं, और उनकी दादी ने उन्हें खूब सजाकर भेजा था। लड़की को देखकर सहज ही अनुमान लगाया जा सकता था कि उन लोगों की माँ बड़ी सुंदर रही होगी। तभी तो श्रीमान जी को अब और किसी को देखने का चाव नहीं रहा। जानते हैं ना कि अब उतनी सुंदर पत्नी तो मिलने से रही। स्कूटर स्टार्ट होने की आवाज़ आई तो मुझे होश आया। बच्चे पिछली सीट पर बैठकर मुझे टाटा कर रहे थे। मन हुआ दौड़कर जाऊं और पूछूं, बच्चों मुझे पास किया कि नहीं? ए नन्हे फरिश्ते, इस यातना चक्र से तुम ही मुझे मुक्ति दिला सकते हो। तुम पर ही मेरी आशाएं टिकी हैं। तब तक स्कूटर आंखों से ओझल हो चुका था और पीछे धूल का गुबार छोड़ गया था। आप सुन रहे थे malti joshi जी की लिखी कहानी यातना चक्र। मिलती हूँ किसी और नई कहानी में, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।